तो नमस्कार दोस्तों, आज की वीडियो में जो मैं टॉपिक लेकर के आया हूँ ये हमारा Borneo Schematic का हमारा आगे का पार्ट है, शायद ये पांचवा पार्ट होगा। और इस टॉपिक में हम लोग जो सीखने वाले हैं कि हम लोग Schematic को रीड कैसे करेंगे, Schematic को रीड कैसे करेंगे, Schematic को रीड करने का तरीका क्या होता है, PDF को कैसे रीड करेंगे। PDF का मतलब होता है जैसे जितने भी हमारे पास जो मोबाइल फ़ोन कंपनी जो मोबाइल फ़ोन को बनाती हैं, तो वो मोबाइल फ़ोन बनाने के साथ साथ उस मोबाइल फ़ोन का Service Manual भी बनाती हैं। Service Manual का मतलब होता है ये भी बनाते हैं कि भाई मोबाइल फ़ोन को ठीक कैसे किया जाएगा, या मोबाइल फ़ोन के अंदर का सप्लाई सर्किट कैसे काम कर रहा है, कौन सा लाइन कैसे कनेक्टेड है, इन सब चीज़ों के बारे में पूरा डिटेल से आपको बना हुआ है। अच्छा, जो PDF बनते हैं इन्हीं PDF के माध्यम से ये कंपनियां सारी उसके सर्किट सप्लाई बनाती हैं, उसका बिटमैप बनाती हैं, उसका हार्डवेयर बनाती हैं, जो भी सारी चीज़ें बनाई जाती हैं ये सब उसी के माध्यम से ही बनाई जाती हैं। लेकिन ये जो दोस्तों जो आपका जो Schematic या PDF आता है, ये उसको मैन्युफैक्चर करने वाली कंपनी ही उस PDF को बना करके देती है और मार्केट में नेट में भी अवेलेबल होते हैं। आप चाहो तो डाउनलोड करके उसके माध्यम से भी मोबाइल फ़ोन को रिपेयर कर सकते हो। मैं आपको आगे की वीडियो में आपको वो भी बताऊंगा कि आप नेट से कैसे PDF को डाउनलोड कर सकते हो, डाउनलोड करने के बाद उसके द्वारा मोबाइल फ़ोन को आप रिपेयरिंग कर सकते हो, मोबाइल फ़ोन में सारे सप्लाई सर्किट को पहचान सकते हो और उसको ठीक कर सकते हो। तो दोस्तों मेरा नाम RAGHVENDRA और मैं E-TECH institute Kanpur से बात कर रहा हूँ, जहाँ पर आपको मोबाइल फ़ोन और लैपटॉप ऐसे रिपेयरिंग के टेक्निकली कोर्स आपको सिखाए जाते हैं। यहाँ पर हम आपको बेसिक लेवल से लेकर के एडवांस लेवल तक की कंप्लीट ट्रेनिंग देते हैं। ए से लेकर जेड तक सभी मोबाइल फ़ोन को बनाने का तरीका सिखा के भेजते हैं। चलो दोस्तों, हम लोग चलते हैं अपने टॉपिक के ऊपर और हम लोग सीखते हैं कि कैसे हम लोग PDF को रीड करेंगे और PDF को रीड करने का तरीका क्या होता है। सबसे पहली बात, PDF है क्या चीज़, पहली बात तो हम लोग उस बात को समझेंगे। PDF क्या होता है कि हमारे मोबाइल फ़ोन के अंदर का, मोबाइल फ़ोन के अंदर जो बोर्ड होता है ना, ये बोर्ड, ये लेयर, ये पीसीबी, इस पीसीबी के अंदर का पूरा अंदर का सारा सप्लाई सर्किट वन बाई वन करके पूरा उसके अंदर पूरा डिजाइन होता है और उसका बोर्ड के अंदर व्यू भी होता है, जिससे आप बोर्ड के माध्यम से उस लाइनों को आप पहचान सकते हैं या उसके आने वाली सप्लाइयों को देख सकते हैं कि हमारी पावर आईसी कौन सा किसको वोल्टेज बना रही है, पावर आईसी सप्लाई कैसे आ रही है, या मोबाइल फ़ोन के अंदर छोटा सा जो जैक लगा है इसकी कनेक्टिविटी कैसे कैसे, इन सब चीज़ों के बारे में आप उसमें देख सकते हैं। तो चलो चलते हैं अपने सर्किट के ऊपर और अपने बोर्ड के ऊपर और उसको देखते हैं, उसको पहचानते हैं। तो दोस्तों ये सारी वीडियो मैं आपको इसलिए बना करके देता हूं ताकि आप वीडियो के माध्यम से काफ़ी चीज़ों के बारे में सीख सकें, वीडियो के माध्यम से कुछ चीज़ों के बारे में समझ सकें। और ये दोस्तों वीडियो आपके लिए बहुत हेल्पफुल होने वाला है।
हमने सिस्टम से इसे कनेक्ट कर दिया। सिस्टम में कनेक्ट करने के बाद हम लोग क्या करेंगे, कैसे सर्किट को रीड करेंगे उसका तरीका मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहली बात, हमने इसको क्लोज कर दिया। इस Borneo Schematic के अंदर छोटे से कीपैड मोबाइल फ़ोन से लेकर के एंड्रॉयड मोबाइल फ़ोन तक के सभी तरह के अलग अलग सर्किट दिए हुए हैं, सारे अलग अलग तरह के सर्किट आए हुए हैं। आज मैं आपको सर्किट को रीड करने का आपको तरीका सिखाने वाला हूँ कि कैसे हम लोग सर्किट को रीड करेंगे। सबसे पहली बात क्या है, सर्किट को रीड करने के लिए हम लोग क्या करेंगे, हार्डवेयर सॉल्यूशन में जाएंगे, अपना बोर्नियो सॉफ्टवेयर खोल लेंगे। जब हार्डवेयर सॉल्यूशन में जाएंगे तो आपके पास कोई भी जो भी कंपनी का मोबाइल फ़ोन आता है उस कंपनी के मोबाइल फ़ोन को क्या करेंगे, ओपन करेंगे। जैसे मान लिया मैंने रेडमी का मोबाइल फ़ोन ओपन किया। रेडमी का मोबाइल फ़ोन ओपन करने के बाद जैसे मान लिया मेरे पास कोई भी मोबाइल फ़ोन आता है, मान लिया एग्जाम्पल की बात मैं कहता हूँ रेडमी 5A का मैं एक सर्किट आपको बताता हूँ। उसके बाद आप यहाँ पर देखेंगे तो यहाँ पर सीमेटिक एंड Service Manual ये लिखा हुआ है, सभी को दिखाई दे रहा है कि नहीं दिखाई दे रहा? तो ये जो सीमेटिक Service Manual लिखा हुआ है तो हम लोग क्या करेंगे, सीमेटिक ओपन करेंगे। सीमेटिक जैसे ही आप ओपन करेंगे तो सीमेटिक ओपन करने के बाद यहाँ पर दो चीज़ें खुल जाती हैं। एक तो हो जाता है सीमेटिक का PDF, दूसरा खुल जाता है सीमेटिक का लेआउट। क्या खुलता है दोस्तों? सीमेटिक का लेआउट। तो हम लोग क्या करेंगे, पहले हम लोग लेआउट को ओपन करते हैं। जैसे लेआउट पे क्लिक करते हैं, लेआउट आपके स्क्रीन में खुल करके आता है। <coughs> ये देखिए, ये लेआउट का मतलब क्या होता है, जो आपके हाथ में प्लेट है ना, उस प्लेट का पूरा अंदर का पूरा डिटेल खुल के आता है। उसके बाद फिर हम लोग खोलते हैं सीमेटिक। सीमेटिक का मतलब जैसे चार्जिंग का, OPP का, बैटरी कनेक्टर का, फ्यूल गेज का, ऐसे एक एक तरीके का मोबाइल फ़ोन के अंदर बहुत सारे सर्किट्स जो होते हैं इसके अंदर बने होते हैं। जितने भी सारे सर्किट हैं पूरे सारे सर्किट इसके अंदर ड्रॉ होते हैं। हम लोग इसके माध्यम से सारी लाइनों को देख लेते हैं, लेकिन कैसे देख लेते हैं उसका तरीका दोस्तों मैं आपको बताने वाला हूँ और एक एक करके हम आपको समझा रहे हैं। सर थोड़ा सा माउस दीजिए ज़रा, उधर माउस रखा है। लेआउट, लेआउट का मतलब होता है जो पीसीबी का जो बोर्ड है, आगे पीछे के बोर्ड का जो स्ट्रक्चर है ये आपके सामने खुल गया और इसी बोर्ड की तरह ही आपके पास मोबाइल फ़ोन ठीक होने के लिए आते हैं। तो आप मोबाइल फ़ोन इनके बोर्ड के माध्यम से आप इसको देखते हो, लेआउट से रिपेयरिंग करते हो।
एग्जाम्पल सी बात है, जैसे आपके पास कोई मोबाइल फ़ोन आया, उस मोबाइल फ़ोन के अंदर समस्या आ रही है कि उस मोबाइल फ़ोन में चार्जिंग के सर्किट नहीं काम कर रहा है, चार्जिंग की समस्या आ रही है। तो सबसे पहली बात क्या, अगर आप देखेंगे तो जितने भी मोबाइल फ़ोन के बोर्ड आते हैं, इस बोर्ड में ये एक हिस्सा ये हो जाता है, फ्रंट बैक आप कह सकते हैं, दूसरा हिस्सा ये हो जाता है। इस हिस्से में अगर आप देखेंगे तो ये आपका आपके सामने जब मोबाइल फ़ोन आएगा, प्लेट आएगा, बिल्कुल ऐसा प्लेट, ऐसा प्लेट का मतलब होता है हूबहू ऐसा कलर प्लेट आएगा। तो इस कलर प्लेट से आप ये पहचान लेंगे कि ये हमारे मोबाइल फ़ोन में डिस्प्ले का जैक लगा हुआ है, ये हमारे मोबाइल फ़ोन में बैटरी जैक लगा हुआ है, ये हमारे मोबाइल फ़ोन में चार्जिंग का UI का कनेक्टर का बोर्ड लगा हुआ है, जैक लगा हुआ है। अब जैसे मैंने देखा कि ये हमारे पास जैक अलग अलग स्लॉट बने हुए हैं। इस चीज़ में मैं आपको एक चीज़ आपको और समझा देता हूँ। इसके अंदर जितने भी यू करके जितने भी सारे डिनोट होते हैं, ये सारी तुम्हारी IC होती हैं। और J करके जितने भी डिनोट होते हैं, J का मतलब होता है जैक, यू तुम्हारे IC को डिनोट करते हैं। यहाँ पर जैसे तुम्हारा TVS जो लगा है डायोड है, R का मतलब रजिस्टर होता है, C का मतलब कैपेसिटर होता है। दूसरी बात क्या, कोई भी IC है, जैसे इस IC का नंबर लिखा है U0501, तो इसके पास में जितने भी सारे कैपेसिटर लगे हैं, जैसे जो इससे कनेक्टेड हैं, जिससे इंटरकनेक्टेड हैं, उसमें लिखा है C051, मतलब वो इसी की सीरीज से लगे होते हैं। इसके सीरीज से लगे होते हैं, इसके सीरीज से। जैसे अगर आपको, अगर मैं एग्जांपल की बात कहता हूँ, अगर आपके दूसरी IC में आपको दिखाता हूँ, जैसे ये लगा U3203, तो इससे जो भी लगा है, जैसे C3209, C3211, C3210, इसका मतलब होता है ये जितने भी सारे जो कंपोनेंट्स लगे हैं वो इस IC से इंटरकनेक्टेड है। मतलब जो IC से जो उसके पास में कंपोनेंट्स होते हैं या जो उससे जुड़े होते हैं वो उसी की तरह सीरीज से जुड़े होते हैं। जैसे अगर IC का नंबर है मान लिया हो, तो IC का नंबर U3203, तो जो रजिस्टर होगा तो उसका भी नंबर होगा 3206, 3209, 3217, 3225, तो मतलब वो 32 से ही काय शुरू हुआ, 44 से काय नहीं शुरू हुआ। इसलिए नहीं शुरू हुआ क्योंकि वो अपनी IC से जुड़ा है। IC का मतलब होता है वो कंपोनेंट्स अपनी फैमिली का है। अपनी फैमिली का मतलब होता है जो IC के फैमिली से जितने सारे जुड़े होते हैं, फैमिली का बोला जाए तो जो IC के ट्रैक से जुड़े होते हैं, इस IC के ट्रैक में अगर ये कंपोनेंट लगा है कि ये जैसे कैपेसिटर लगा है, ये तुम्हारा इसी PFO IC से जुड़ा हुआ है, तो वो क्या बोलेगा कि उसी का नंबर अपनी तरह से डिनोट करेगा, जिससे आप एक दूसरे को सिमिलर मैच कर सकते हैं। ऐसा सर्किट को बना करके दिया गया है ताकि हम लोगों को समझने के लिए, जितने भी हम लोग रिपेयरिंग करने वाले टेक्नीशियन हैं उन सबको ये चीज़ों को समझने के लिए। तो सबसे पहले जैसे जैक का दिया हुआ है J1901, अब इसको आप कैसे देखेंगे, यहाँ पर देखेंगे हमको जैक तो दिखाई दे रहा है, लेकिन कौन सी सप्लाई कहाँ जा रही है, इसके लाइन में कंपोनेंट कहाँ लगा हुआ है, कैसे कैसे सप्लाई जा रही है, ये सब चीज़ें हमको नहीं दिखाई देती। तो हम लोग क्या करते हैं, इसके माध्यम से यहाँ पर पहले फाइंड करते हैं। यहाँ पर फाइंड करने के बाद हम लोग सर्किट में ढूंढते हैं। कैसे देखते हैं, जैसे हमने इसको J190 को क्या किया, सिलेक्ट किया। इसको सिलेक्ट करने के बाद आप क्या कर लीजिए, कॉपी कर लीजिए। कॉपी करने के बाद कंट्रोल सी कॉपी करेंगे, अगर नहीं है तो यहाँ से जाकर ऐसे सिलेक्ट करके कर सकते हैं, राइट क्लिक करके। कई बार नहीं होता तो आप कंट्रोल सी कर लीजिए, नहीं तो J1901 आपको वहाँ पर टाइप करना पड़ेगा। अब जैसे आपने J1901 यहाँ से ले लिया, अब आपको क्या करना है, आपने सिमेटिक में गए। सिमेटिक का मतलब होता है मोबाइल फ़ोन के अंदर जो लाइन होता है वो सारा लाइन खुल के आता है। यहाँ पर जा करके आपने पेस्ट किया, जैसे आप पेस्ट करेंगे, पेस्ट करने के बाद आप यहाँ पर फाइंड नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे, तुरंत आपको खोल देगा वो जैक के बारे में, ये भाई तुम्हारा जैक है। इस जैक के अंदर पिन की सारी इन्फॉर्मेशन खुल जाती है कि जो जैक की जो सप्लाई आ रही है, पिन नंबर अगर आप देखेंगे तो कहीं ना कहीं वी बस या VCH ऐसा कुछ लिखा होता है। जैसे माइक का UI के अंदर माइक का लाइन दिया हुआ है, ये माइक का बाइसिंग लाइन दिया है, USB DPDM का लाइन दिया हुआ है। हमारा कहीं ना कहीं वी बस का लाइन भी होगा। देखो ये वी बस का लाइन दिया है दोस्तों। तो हमारा पिन नंबर 29, 30, 34 के बाद 33, 1, 2, 3, ये सारा किससे जुड़ा हुआ है, ये आपस में एक साथ कनेक्टेड है। यहाँ तो सप्लाई जाएगी, यहाँ तो सप्लाई जाने के बाद सबसे पहले स्टिप्स पे जाएगी। इस टिप्स का जो नंबर दिया हुआ है ये TP5 है। क्या है? TP5। फिर यहाँ से सप्लाई आगे जाएगी, फिर आगे एक डायोड लगा है, इस डायोड को हम लोग बोलते हैं TVS 1902। उसके बाद ये सप्लाई यहाँ पर जाती है, जिसको हम लोग जाते हैं वी बस इन। कहाँ पर जाता है? V bus in. V bus in का मतलब होता है यहाँ से सप्लाई जाएगी। इसको हमने क्या किया, सिलेक्ट किया। सिलेक्ट करने के बाद हमने क्या किया, कंट्रोल सी किया। कंट्रोल सी करने के बाद हमने क्या किया, अपने सिमेटिक पे यहाँ पर हमने सर्च किया कि भाई ये लाइन यहाँ से आ जा रही है। फिर हम लोग अपने लेआउट पे गए और लेआउट में जाने के बाद यहाँ पर हमने जो उसको सिलेक्ट किया था उसको यहाँ पर क्या कर दिया, पेस्ट कर दिया। अगर आप पेस्ट करेंगे तो देखो यहाँ पर TP5 आ गया। जैसे हम फाइंड एंड नेक्स्ट करेंगे तो देखो तुरंत यहाँ पर सिलेक्टेड का ऑप्शन खुल जाएगा। वो बता देगा भाई ये जो पॉइंट्स है वो यहाँ से पहले इस पॉइंट पर जाएगा। इसको बोलते हैं TP5। TP5 का मतलब बोर्ड के अंदर दिया हुआ है। अगर चाहो तो दोस्तों मैं आपको इसका बोर्ड भी खोल देता हूँ, हार्डवेयर खोल देता हूँ, जिससे आपको मैं बोर्ड में दिखा भी सकता हूँ। देखो ये तो हमारा UI connector है। UI connector कह रहा है इस TP5 पे, इस पे गया हुआ है, इस पे गया दोस्तों TP5 पे। तो ये हमने इसमें कैसे देखा, हमने जब यहाँ से देखा था सर्किट को, ये लाइन यहाँ से TP5 पे जा रही है, और फिर हमने जब लेआउट में देखा तो लेआउट में से वो सर्किट बता रहा है कि ये TP5 ये है, यहाँ से सप्लाई जाएगी, ये तुम्हारा TP5 है। अब आप फिर सिमेटिक पे गए, TP5 के बाद आगे क्या लगा, वो डायोड लगा है। ये डायोड कितना है तुम्हारा, TVS 1902। अब आप TVS 1902 के बाद से सप्लाई आगे जा रही है वी बस इन। जैसे आप इस पर लेके जाएंगे तो यहाँ पर देखो उंगली जैसा निशान बन के आएगा, जिसमें क्लिक करेंगे तो आगे का खुल जाएगा। यहाँ पर क्लिक किया तो सबसे पहली बात यहाँ पे कैपेसिटर लगा है, कैपेसिटर का नंबर C0512, C0512 के बाद आगे सप्लाई गई है, एक LIC लगी हुई है।
इस IC को हम लोग क्या बोलते हैं, U0503। तो ये आपकी जो IC होती है इसमें लिखा है इन, दूसरा होता है आउट, दूसरा लिखा है वी बस USB इन। तो ये तुम्हारी जो IC लगी है इसको हम लोग OBP IC बोलते हैं। OBP का मतलब होता है ओवर वोल्टेज प्रोटेक्शन। ये IC जितना 5 वोल्ट करंट आता है उस 5 वोल्ट करंट लेने के बाद उतना ही 5 वोल्ट करंट आगे को पास कर देती है। और अगर बार बार एम्पियर में कम ज़्यादा उतार चढ़ाव होते हैं तो उसको फिल्टर करती है और जितना एम्पियर है उतना ही एम्पियर जाएगा। तो यहाँ से सप्लाई इस कैपेसिटर पर जाएगी। इस कैपेसिटर को सिलेक्ट किया, सिलेक्ट करने के बाद हमने क्या किया, कंट्रोल सी किया। कंट्रोल सी करने के बाद फिर हम लोग अपने कहाँ पर गए, लेआउट में गए। लेआउट में जाने के बाद यहाँ पर हमने क्या किया, कंट्रोल we किया। कंट्रोल we करने के बाद फिर हमने इसको हमने थोड़ा बड़ा किया। जैसे हमने फाइंड एंड नेक्स्ट पे ऐसे क्लिक किया तो बता देगा ये कैपेसिटर लगा है। तो मतलब सप्लाई वहाँ से चलेगी। कहाँ से चलेगी दोस्तों, ये जो TP5 है ना, ये TP5 से चलेगी और TP5 से चलने के बाद इस कैपेसिटर में जाएगी। कैसे जाएगी, ये देखिए, ये तो हमारे जैक से सप्लाई आएगी, TP5 पे जाएगी, TP5 से होते हुए इस कैपेसिटर पे जाएगी, कैपेसिटर से फिर OVP पे जाएगी। यही सर्किट का कहने का मतलब है। अगर आप चाहो तो मैं फिर से इस बात को दिखा देता हूँ। ये हम नहीं कह रहे, ये सर्किट कह रहा है। सर्किट कैसे हमने देखा, ये हमने यहाँ से देखा कि वहाँ से जो सप्लाई आ रही है TP5 के बाद इस कैपेसिटर पे आ रही है, कैपेसिटर से सप्लाई OVP पे जाएगी, OVP के बाद सप्लाई कैपेसिटर आगे निकलेगी। ये आगे कैपेसिटर लगा है C0517, ये OVP IC से आउटपुट में लगा हुआ है। इसको हमने कंट्रोल सी किया। कंट्रोल सी करने के बाद हमने लेआउट पे गए। लेआउट पे जाने के बाद यहाँ पर हमने कंट्रोल we किया। जैसे कंट्रोल we करने के बाद हमने फाइंड नेक्स्ट किया तो ये देखिए हमारा कैपेसिटर खुल गया। तो इस पर गया C517। जैसे C517 मतलब पहले कैपेसिटर पे आया, कैपेसिटर से फिर OVP पे गया, OVP से निकला C517 पे गया। और C517 से कहाँ गया, फिर आप उसके बाद स्कीमेटिक में आप देख सकते हैं, आगे का पॉइंट दिया, फिर क्लिक करेंगे तो आगे खुल जाएगा। अब आगे देखिए सप्लाई आगे वी बस इन, आगे कैपेसिटर लगा है। लास्ट कैपेसिटर देखेंगे तो तुम्हारा लगा है C0520। इसको कंट्रोल सी किया, कंट्रोल सी करने के बाद या 0511, ये 150 पिको फेरेट का लगा है, ये बहुत छोटा है। ये 510 है, ये लगा 01 माइक्रो फेरेट, ये थोड़ा सा इससे बड़ा है। तो हमने इस कैपेसिटर को सिलेक्ट किया। हम लोग वैल्यू से उसकी फाइंड कर लेते हैं कि बड़ा है कि छोटा है।
यहाँ पर जाकर हमने पेस्ट किया। जैसे हम लोग इसको पेस्ट करेंगे, पेस्ट करने पर फाइंड नेक्स्ट करेंगे तो ये सप्लाई आ जाएगी इस कैपेसिटर पर। इस कैपेसिटर ये 0 511, 505, 20, उसके बाद सप्लाई चली जाएगी इस आईसी के अंदर। इसको हम लोग बोलते हैं चार्जिंग आईसी। क्या बोलते हैं? Charging IC, BQ IC U0501। अगर आप इसको देखना चाहते हो, इसको सिलेक्ट करोगे, कंट्रोल सी किया, कंट्रोल सी करने के बाद आप सिमेटिक पे गए, सिमेटिक पे जा करके आप यहाँ देखेंगे तो यहाँ पर लिखा 0501 लिखा हुआ है ना दोस्तों। ये तुम्हारी चार्जिंग आईसी लगी है जिसका नाम होता है पावर चार्जर आईसी। इसका लगा BQ25601। क्या लिखा हुआ दोस्तों ये BQ25601। ये BQ25601 तुम्हारी कौन सी आईसी है? चार्जिंग आईसी है। चार्जिंग आईसी काम कैसे करेगी? चार्जिंग आईसी को काम करने के लिए मैं समझा देता हूँ एक बार। चार्जिंग आईसी को काम करने के लिए यहाँ पर 5 वोल्ट सप्लाई आएगी। 5 वोल्ट सप्लाई आने के बाद इसको बोलते हैं वी बस इन। जब 5 वोल्ट सप्लाई आ जाएगी तो 5 वोल्ट सप्लाई आने के बाद ये तुम्हारा बैट लिखा है चार्ज आउट, यहाँ से तुम्हारा आउटपुट निकलेगा। ये आउटपुट निकलता है जिससे तुम्हारी बैटरी क्या होती है, चार्ज होती है। तो ये आपको इनपुट की लाइन चेक करनी होती है, उसके बाद फर्स्ट आपको आउटपुट की लाइन चेक करनी होती है। इनपुट चेक कर रहे हो, आउटपुट चेक कर रहे हो, उसके बाद फिर आपको चेक करना पड़ता है दोस्तों। यहाँ पर लिखा स्विचिंग और यहाँ पर लिखा सिस। ये जो वोल्टेज यहाँ पर बंद करके निकलते हैं जिसको हम लोग बोलते हैं VPH voltage. VPH voltage बनते हैं जो हमारे पावर आईसी को, पूरे सर्किट को, मदरबोर्ड के अंदर जितने भी छोटे छोटे सप्लाई सेक्शन लगे होते हैं सबको क्या करते हैं, चालू करते हैं जा करके। उसके बाद इस आईसी को कितना करंट चार्ज हुआ, बैटरी चार्ज हुई कि नहीं चार्ज हुई, कितना परसेंट बैटरी चार्ज हुई, इन सारी चीज़ों के इन्फॉर्मेशन के लिए यहाँ पर अगर आप देखेंगे I2C data, I2C clock, ये लाइन दिया होता है। ये सारा लाइन तुम्हारा कहाँ पर जाता है, CPU से कनेक्टेड होता है और CPU को इन्फॉर्मेशन ये पता चलता रहता है कि बैटरी कितना परसेंट चार्ज हो गई, कितना परसेंट चार्ज करना है, कितना बताना है। ये सारी चीज़ों का इन्फॉर्मेशन इसके अंदर यहाँ पर डाटा क्लॉक से CPU से सिंक्रोनाइजेशन होता है। तो यहाँ से आपका इनपुट आता है, ये आपका क्या होता है, आउटपुट होता है। बाकी और भी पिन लगी होती है चार्जिंग के लिए, फिर बाकी जब आप क्लास में होते हो तो एक एक करके सभी चीज़ों के बारे में डिटेल में आपको समझाया जाता है। तो ये तुम्हारी कौन सी आईसी लगी है, चार्जिंग आईसी लगी है। अब देखिए यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो इसके इनपुट में तो आपने कैपेसिटर देख लिया, आउटपुट में क्या लगा हुआ है, आउटपुट में तुम्हारा ये कैपेसिटर लगा हुआ है C0509। इसको आपने सेलेक्ट किया, इसको आपने क्या किया, कंट्रोल सी किया। अब आपने लेआउट में गए, लेआउट में जा करके इसको कंट्रोल we किया, पेस्ट किया। उसके बाद जैसे आप फाइंड एंड नेक्स्ट क्लिक करेंगे तो ये बता देगा भाई देखो ये 0509 ये कैपेसिटर तुम्हारा लगा हुआ है, मतलब यहाँ से करंट तो हमारा आउट होगा। क्या होगा दोस्तों, यहाँ से करंट तो हमारा आउट होगा। आउट होने के बाद फिर आप इसमें लेआउट में गए, इसके बाद लिखा चार्ज आउट। जैसे चार्ज आउट में क्लिक करेंगे तो आगे खुल जाएगा। ये चार्ज आउट लिखा है, चार्ज आउट से सप्लाई जाएगी। एक रजिस्टेंस लगा है, क्या लगा है, रजिस्टेंस, इसका 0.1 मतलब फ्यूजेबल रजिस्टेंस लगा है। उसके बाद फिर सप्लाई तुम्हारे we bat पे जा रही है और चार्ज पावर आईसी एक छोटी सी आईसी लगी है जिसको हम लोग फ्यूल गेज आईसी बोलते हैं, इस पर भी जा रही है।
अब देखिए हम लोग क्या करेंगे, इस रजिस्टर को फाइंड करेंगे जिस रजिस्टर के माध्यम से होते हुए सप्लाई we bat तक हमारी पहुंच रही है। ये लिखा ना चार्ज आउट दोस्तों। तो हम लोगों ने इस रजिस्टर को फाइंड किया, इसको हमने क्या किया, कंट्रोल सी किया। कंट्रोल सी करने के बाद फिर हमने अपने लेआउट में गए, यहाँ पर जैसे इसको पेस्ट करेंगे तो पेस्ट करने के बाद फिर फाइंड नेक्स्ट करेंगे तो ये तुम्हारा रजिस्टर डिनोट कर रहा है। और उसके बाद सप्लाई तुम्हारी कहाँ पर चली जाती है, we bat पे चली जाती है। We bat का मतलब होता है बैटरी कनेक्टर पर। अगर आप देखा जाए तो यहाँ से सप्लाई निकलेगी, कैपेसिटर पर जाएगी, कैपेसिटर LVR register पर जाएगी, रजिस्टर से होते हुए तुम्हारे बैटरी कनेक्टर पर चली जाएगी और आपके मोबाइल फ़ोन में चार्जिंग लाइन का आउटपुट का कनेक्शन हो जाएगा। तो इस तरीके से हमारे पास जो भी मोबाइल फ़ोन आते हैं उस मोबाइल फ़ोन के अंदर जो सर्किट से जितने भी सारी चीज़ें जुड़ी होती हैं, जो बाइसिंग से जुड़ी होती हैं, जो ट्रैक से जुड़ी होती हैं, जो कनेक्टिविटी से जुड़ी होती हैं, उनको सब लोग हम लोग वन बाई वन करके देख लेते हैं। अच्छा दोस्तों, मैं आपको बताना ही चाहता हूँ कि जैसे आप इसको वन बाई वन करके देख लेते हैं, एक मिनट। अब अगर इसके लिए हमको क्या करना पड़ता है, कई बार हमको इधर जाना पड़ता है, फिर हमको इधर जाना पड़ता है, तो हमको कई बार कैसा कंफ्यूजन होता है कि हम सर्किट देखें कि लेआउट देखें, ऐसे तो इधर उधर जाना है। तो इसके लिए आप एक काम कर सकते हैं, क्या काम कर सकते हैं, आप चाहें तो दोनों को मर्ज कर सकते हैं। दोनों को एक ही जगह पर मर्ज कर देंगे तो यहाँ पर क्लिक करेंगे तो तुरंत यहाँ पर प्रेजेंट हो जाएगा और आपको चेक करने के लिए, रिपेयरिंग करने के लिए बड़ा आसानी रहेगा। कैसे करेंगे, कंबाइन करने का तरीका क्या होता है, पहली बात आपको देख लीजिए। कंबाइन करने के लिए सबसे पहली बात आपको क्या करना है, आपको अपना लेआउट को सिलेक्ट कर लेना है। जैसे ये ना, इसको बोलते हैं सिलेक्ट करना। तो हमने इसको सिलेक्ट कर रखा तो ये पेज खुल गया। पेज खुलने के बाद अगर आप यहाँ पर देखेंगे तो यहाँ पर कंबाइंड का ऑप्शन आता है दोस्तों। वो देखिए, अगर वहाँ पर कंबाइंड का ऑप्शन आ रहा है, मैं माउस का कर्सर चला रहा हूँ, ये कंबाइंड का ऑप्शन आता है। तो आप यहाँ पर क्या करेंगे, कंबाइंड पर क्लिक करेंगे। आपने यहाँ पर इसको सिलेक्ट किया, सिलेक्ट करने के बाद एक कंबाइंड का ऑप्शन आता है, आपने कंबाइंड पर क्लिक किया। जैसे कंबाइंड पर क्लिक करेंगे तो आपका एक पेज खुल जाएगा। इस पेज को नीचे करेंगे, फिर आप दूसरे वाले को सिलेक्ट करेंगे। यहाँ पर जो पेज खुला हुआ है, ये तुम्हारा कौन सा पेज खुला हुआ है, ये वो वाला पेज खुला हुआ है बोर्ड व्यू का, लेआउट का। फिर आपने सिमेटिक को क्लिक किया, सिमेटिक को क्लिक करने के बाद फिर आप कंबाइन करेंगे। जैसे कंबाइन करेंगे तो दोनों हिस्से आ जाएंगे, एक तरफ लेआउट आ जाएगा, एक तरफ क्या आ जाएगा, सिमेटिक आ जाएगा। अब इसको पूरा बड़ा कर लीजिए, इसके दो हिस्से आ गए। दो हिस्से में जो ये वाला हिस्सा है, ये तुम्हारा कौन सा हिस्सा दोस्तों, ये बोर्ड व्यू का है। ये कौन सा बोर्ड व्यू है, ये वही बोर्ड व्यू है जो हमारे हाथ में है। और ये कौन सा है, ये बोर्ड के अंदर का स्ट्रक्चर है। कौन सा स्ट्रक्चर है, वही स्ट्रक्चर है जो हम लोग देखना चाहते हैं कि कौन सा लाइन कैसे कैसे चल रहा है। अब जैसे एग्जाम्पल सी बात है, मान लिया मेरे पास ये फ़ोन है, इस फोन का बोर्ड व्यू है, तो हमको स्पीकर का लाइन देखना है, तो स्पीकर में यहाँ पर तो दिया नहीं है, हम लोग ऊपर देखते हैं, ये देखिए दोस्तों यहाँ पर ऊपर स्पीकर लगा होता है, जिस स्पीकर को हम लोग बोलते हैं रिसीवर। क्या बोलते हैं? रिसीवर। ये वही रिसीवर होता है जिसमें से बात करने में आवाज़ आती है। अगर आप देखेंगे तो ये बोर्ड में लगा हुआ है ना, इसमें जब आप बात करते हो तो जो आवाज़ आती है उसी को हम लोग क्या बोलते हैं? रिसीवर बोलते हैं। अब आप जैसे यहाँ पर इसको थोड़ा सा इतना बड़ा कर लीजिए कि जैसे आप सेलेक्ट करेंगे तो वहाँ पर तुरंत दिखाई दे जाए। आप अगर जहाँ पर जैसे इसको सेलेक्ट करेंगे तो तुरंत वहाँ पर ऑप्शन खुल जाएगा। देखिए आपने क्लिक किया, देखिए इधर दोस्तों आपने क्लिक किया, किसमें क्लिक किया? बोर्ड व्यू पे आपने क्लिक किया, तुरंत वहाँ पर उसका सर्किट खुल गया। ये रिसीवर का लाइन है, रिसीवर का लाइन दो लाइन है, आगे क्या आएगा, इसके दोनों का लाइन में एक इस लाइन दूसरे लाइन में, दोनों लाइन में अलग अलग पैरेलल में एक डायोड लगा है, एक इस लाइन में ये डायोड लगा है, दूसरे लाइन में ये डायोड लगा है। उसके बाद सप्लाई आगे जाएगी, सप्लाई आने के बाद फिर हमारा क्या लगा हुआ है? कैपेसिटर लगा है। फिर हमारा दूसरी लाइन में ये लगा हुआ है, ये कैपेसिटर लगा हुआ है। तो ये दोनों डायोड लगे हैं, एक ये कैपेसिटर है, दूसरा ये कैपेसिटर है। ये जो पैरेलल में लगा है ये भी पैरेलल में लगा है। उसके बाद सप्लाई आगे जाएगी, दो रेजिस्टेंस लगे हैं, ये दोनों रजिस्टर का देखेंगे 0 0 लिखा तो 0 0 का मतलब होता है इसकी कोई वैल्यू नहीं है, फिजिबल रेजिस्टेंस लगे हैं, सिर्फ ट्रैक को जोड़ने के लिए लगाए गए हैं। तो ये हमारे रजिस्टर लगे हैं। तो इन रजिस्टर को जैसे ही आपस में शॉर्ट कर देंगे, आपस में जोड़ देंगे तो आपका लाइन कनेक्ट हो जाएगा। ये तुम्हारा बैलेंसिंग के लिए कैपेसिटर लगा है। उसके बाद सप्लाई फिर तुम्हारी आगे जा रही है। आगे जब आप क्लिक करेंगे तो वो बोलेगा ये PM की लाइनें हैं, PM का मतलब होता है पावर मैनेजमेंट, पावर IC पे जा रही है। अगर आप देखेंगे तो ये तुम्हारा लगेगा PM 8937। ये पूरा सर्किट खुल गया। फिर से आप क्लिक करेंगे तो फिर से आप पीछे आ जाएंगे। तो ये तुम्हारा रिसीवर का जो लाइन है, रिसीवर का लाइन बता रहा है कि भाई रिसीवर का लाइन में क्या लगा है। आप अगर रिसीवर का लाइन में अगर आप देखेंगे तो यहाँ से दो डायोड लगे हैं, कैपेसिटर लगा है, ये कैपेसिटर लगा है, ये बैलेंसिंग कैपेसिटर। अगर कल को ये दोनों रजिस्टेंस खराब हो जाएंगे तो हमारा ट्रैक क्या हो जाएगा, ब्रेक हो जाएगा। अब हम ये देखना चाहते हैं कि हमारे मदरबोर्ड में ये ट्रैक कहाँ पर है, ये कंपोनेंट सॉरी कहाँ लगा हुआ है। हमने यहाँ तो देख लिया कि कंपोनेंट्स लगा हुआ है, लेकिन कहाँ लगा हुआ है उसकी लोकेशन ढूंढना है। तो अब आपको क्या करना है, फिर इसको सिलेक्ट करना है। क्या करना है, इसको सिलेक्ट करना है। जैसे आप इसको सिलेक्ट करेंगे तो इसको सिलेक्ट करते ही तुरंत यहाँ पर बोर्ड में भी बता देगा। आपने वहां पर देखा, यहाँ पर बता दिया, यहाँ पर देखोगे तो वहां पर बताएगा। इससे क्या रहता है कि हम लोग इस दोनों को आपस में मिला करके हम लोग उस मदरबोर्ड के अंदर के लाइनों के कंपोनेंट्स को एक एक करके क्या कर सकते हैं, फाइंड कर सकते हैं। तो देखिए इसके लाइन में, ये लाइन में रेजिस्टेंस लगा। अगर कल को तुम्हारा अगर यहाँ पर देखेंगे ये जो रिसीवर का लाइन है, इस रिसीवर के लाइन में अगर तुम्हारा रेजिस्टेंस खराब हो जाएगा तो आपके मोबाइल फ़ोन में क्या प्रॉब्लम आएगी, ये स्पीकर काम करना बंद कर देगा। अगर मैं दूसरे रेजिस्टेंस की बात करता हूँ, ये कहाँ लगा है, तो इस पर क्लिक करेंगे तो देखिए उसके बगल में लगा हुआ है। ये वही रेजिस्टेंस है जो आपके बोर्ड में दिखाई देते हैं। कौन से किसमें दिखाई देते हैं, बोर्ड में। अगर कहाँ दिखाई दे रहे हैं तो अगर देखेंगे ये तुम्हारा क्या है, स्पीकर, दो डायोड, कैपेसिटर, फिर दो कैपेसिटर, फिर लगे हैं दो रेजिस्टेंस। अगर आप इसी को अगर आप देखना चाहते हो तो दोस्तों मैं आपको इसका हार्डवेयर दिखाता हूँ। ये जैसे मैंने हार्डवेयर खोला, ये तुम्हारे रिसीवर है। ये देखो यहाँ पर देखेंगे दो डायोड लगा है, फिर दो कैपेसिटर लगा, फिर ये दो रेजिस्टेंस लगे हैं। देखिए ना, ये कौन से रेजिस्टेंस है, ये वही रेजिस्टेंस है जो हमको यहाँ पर दिख रहे हैं। कैमरा जैक है ना, कैमरा जैक के जस्ट बगल में लगा हुआ है। और ये देखिए ये कैमरा जैक है ना, कैमरा जैक के जस्ट बगल में लगे हैं ये दोनों, दिखाई दे रहे हैं कि नहीं दे रहे? तो इस तरीके से ये स्पीकर का पॉइंट है। स्पीकर का पॉइंट की सप्लाई पहले डायोड पर जाएगी, कैपेसिटर पे, फिर रेजिस्टेंस पे। तो दोस्तों इसके माध्यम से आप लोग मोबाइल फ़ोन के अंदर जो ट्रैक होते हैं उन ट्रैक को आप क्या कर सकते हो, देख सकते हो, ट्रैक को वॉच कर सकते हो और उसके माध्यम से मोबाइल फ़ोन को रिपेयरिंग कर सकते हो। आज मैंने दोस्तों सिमेटिक को मैंने थोड़ा सा रीड करने का तरीका बताया है। इस सिमेटिक के कम से कम 3 से 4 पार्ट होंगे जिसमें मैं आपको अलग अलग तरीके से अलग अलग वे में मैं आपको अच्छे से समझा सकूंगा और आप सभी चीज़ों के बारे में सीख सकते हैं। अगर आप लोग इसके यूजर हैं, इसको यूज कर रहे हैं या इस PDF को रीड करना चाहते हैं तो इस तरीके से आप उस PDF को रीड कर सकते हैं। आप मोबाइल फ़ोन के अंदर जैसे चार्जिंग का है, स्पीकर का है, ऑन ऑफ का है, ऐसे 2 4 5 सर्किट अपने हिसाब से उसको रीड करिए। कोई दिक्कत आती है, कोई परेशानी आती है तो आप नीचे मेरे स्क्रीन पे दिए हुए नंबर पर संपर्क करिए और हम आपको हेल्प कर देंगे अगर कोई भी ऐसी कोई समस्या, कोई दिक्कत आती है तो। आज की दोस्तों में वीडियो में इतना ही। हम लोग सिमेटिक के अभी दूसरा पार्ट और आपको बताएंगे जिसमें आपको इसके कई सारे स्टेप्स होते हैं। जब आप स्टेप के माध्यम से आप अच्छे अच्छे तरीके से इन सब चीज़ों को सीख सकें और मोबाइल फ़ोन के अंदर लाइन चेक करने का बेसिक कॉन्सेप्ट आप समझ सकें। तो दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही। फिर हम लोग मिलेंगे अगली वीडियो में और इसके बारे में और डिटेल से जानकारी लेंगे और डिटेल से और जानेंगे। तो दोस्तों मैं आशा करता हूँ कि जो भी वीडियो में मैंने आपको समझाया है वो आपको अच्छे से समझ में आया होगा। अगर कोई भी प्रॉब्लम, कोई भी दिक्कत आती है तो आप हमें कॉल कर सकते हैं और अगर कोई भी इन्फॉर्मेशन लेना चाहते हैं तो भी आप कॉल कर सकते हैं। और इसी तरीके से अगर मोबाइल फ़ोन रिपेयरिंग संबंधित अगर पूरी कंप्लीट ट्रेनिंग लेना चाहते हैं तो भी आप ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट को ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ पर हम आपको बेसिक लेवल से लेकर एडवांस लेवल तक सभी मोबाइल फ़ोन के बारे में बनाने का तरीका आपको सिखाते हैं। और कोई प्रॉब्लम, कोई दिक्कत आती है तो आप संपर्क कर सकते हैं। आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो में बने रहने के लिए thank you दोस्तों।